Hello, hi guys, how are you? I am Neeraj Tiwari. Welcomes to to listeners, viewers and subscribers. Guys, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी तैयारी में व्यस्त होंगे। बेटा आज का ये वीडियो प्राविधिक कला से संबंधित होने वाला है और सबसे लास्ट सेक्शन एफ की बात होने वाली है। सेक्शन एफ का हम लोग एक क्वेश्चंस देखेंगे जो कि प्राकृतिक दृश्य चित्रण से है। इससे पहले हम लोगों ने सेक्शन एफ में प्रकृति चित्रण देख लिया था। प्रकृति चित्रण जिसमें हम लोगों ने गुलाब बनाया या गुड़हल बनाया या फिर जैसे जीनिया का पुष्प हो गया, डहेलिया का पुष्प हो गया, इसे हम लोगों ने प्रकृति चित्रण में बनाया। इसके बाद हम लोगों ने देखा था स्मृति चित्रण। स्मृति चित्रण देख लिया, इसमें लगभग हम लोगों ने 20 से 25 क्वेश्चंस किए थे, जैसे बुक हो गया, टार्च हो गया, चेयर हो गया, टेबल हो गया, लैंप हो गया, ग्लास हो गया, जग हो गया, ये सब हम लोगों ने स्मृति चित्रण में बनाया था। आम हो गया। अब हम लोग देख रहे हैं प्राकृतिक दृश्य चित्रण। तो ये सेक्शन एफ का ही भाग है, कोई एक प्रश्न आपको करना है। प्राकृतिक दृश्य चित्रण, तो इन तीनों में से कोई एक ही प्रश्न आपको सॉल्व करना है। एक प्रश्न आप सॉल्व करेंगे और 30 नंबर आपके पक्के हो जाएंगे। मैं पुनः कहता हूँ, बार-बार कहता हूँ, एक-एक प्रश्न की प्रैक्टिस आप लगभग 4 से 5 बार कर लीजिए, जिसमें आप अपने आप को सहज महसूस कर रहे हो वही क्वेश्चंस करिएगा, जिसमें अपने आप को थोड़ा सा मजबूत आपको लगता हो कि अगर हम प्राकृतिक चित्रण कर लेंगे। जैसे बनाने को कह दिया जाए डहलिया का पुष्प बनाइए जिसमें पत्तियां भी हों और ठीक से प्रकाश छाया अभिव्यक्ति अनुकूल हो, तो अगर उसे बनाने कह दिया जाए, उसे आप अच्छे ढंग से बना ले जाएं तो वही बनाइए, 30 अंक वहाँ से भी आपको मिलेगा। अगर प्रकृति चित्रण में आप थोड़ा सा असहज महसूस कर रहे हैं तो आप स्मृति चित्रण बनाइए, जैसे गाय, भैंस, बैल, जो आपके प्रश्न में पूछा जाएगा उसी के अनुरूप आपको आंसर देना है, ना कि अपने साइड से आंसर देना है। ठीक है, ये बात जरूर ध्यान रखना है। और जो है वस्तु का शेप एंड साइज जरूर ध्यान रखना है, क्योंकि वस्तु के शेप एंड साइज पे अंकन है, 10 नंबर लगभग उसी के ऊपर डिपेंड करता है। ना बहुत बड़ा बनाइए ना बहुत छोटा बनाइए, ठीक है, जैसा कहा गया है उसी के अनुरूप बनाइएगा। बहुत जल्द पेंसिल पेपर पे भी जो है काम चल रहा है, उस पे भी आपको वीडियो उपलब्ध कराया जाएगा। कुछ दिक्कतें चल रही हैं इसलिए आपको रेगुलर वीडियो नहीं मिल पा रहा है, उसके लिए हम क्षमा प्रार्थी हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग प्राकृतिक दृश्य चित्रण से संबंधित क्वेश्चंस देखेंगे। दूसरी क्लास है, क्लास जो है इम्पोर्टेंट है, 2015 में डाटा पूछा जा चुका है, आप देख सकते हैं। पूछा गया है गांव के किनारे तालाब का एक दृश्य चित्रित कीजिए।
तालाबों में वृक्ष का प्रतिबिंब दिखाई दे रहा हो। कहने का मतलब ये है, एक गांव बनाइए। गांव का मतलब है चार पांच घर होने चाहिए, और अगर चार पांच घर हैं तो उसके बगल एक तालाब भी बनाना है, क्योंकि कहा जा रहा है कि गांव के किनारे तालाब भी है, तो पॉन्ड भी दर्शाना है। और पॉन्ड में जो है जो ट्री लगी हैं, पेड़ लगे हैं, इनका दृश्य भी जो है प्रतिबिंब भी दिख रहा हो। इस टाइप से हमें बनाना है। तो आराम से बनाया जा सकता है, कोई बहुत जटिल काम नहीं। सबसे पहले तीन चार घर बना दीजिए। जो है घर इस टाइप से भी बनाया जा सकता है, ध्यान रखना है। ये किवाड़ हो गया, ये घर ये हो गया। घर इस टाइप से भी बनाया जा सकता है, थोड़ा सा जटिल प्रोसेस हो जाएगा, ठीक है। इस टाइप से, इस टाइप से ये रोशनदान हो गया, इसे दिखा दीजिए। और ये आपका दरवाज़ा हो गया। इस टाइप से भी घर बनाया जा सकता है। एक घर और कहीं बना दीजिए, मान लो इस साइड में हम लोग एक मंदिर टाइप का घर बना दे रहे हैं, ठीक है। तो इस टाइप से अगर आपने मंदिर बनाया है तो इसके ऊपर फ्लैग भी दिखा दीजिए इस टाइप से। तो ये भी घर हो गया, ठीक। तो ये घर हो गए। अब कुछ पेड़ भी हमें बना देना है, तो पेड़ भी इसमें बना देते हैं। जैसे कोई एक छोटा सा पेड़ बना दीजिए इस टाइप से। इस टाइप से आप पेड़ भी बना सकते हैं। ये हो गया। अब एक पॉन्ड हमें बनाना है, पॉन्ड यानी तालाब एक बना देना है। तो तालाब बेटा इस टाइप से घर के किनारे किनारे तालाब दर्शा दीजिए। इस टाइप से आप एक बढ़िया तालाब दर्शा दें और तालाब में इस वृक्ष की प्रतिछाया दिख रही हो, यानी अगर ये वृक्ष बनाया है आपने तो इस वृक्ष को हरे रंग से आपको दर्शाना ही दर्शाना है। अब इसमें आपको जो है प्रतिबिंब दिखाया जा रहा है, लेकिन चित्रित करना है जो दृश्य साफ हो, यानी इसमें आपको कलर का भी प्रयोग करना होगा। इसे आप ढंग से रंग भी लेंगे, ठीक है। तो इस टाइप से आप वृक्षों को थोड़ा रंग भी देंगे और जो है इन्हीं की प्रतिछाया आपको तालाब में दिखानी है। तो इसकी प्रतिछाया आराम से आप दिखा सकते हैं। जैसे यहाँ आपने तालाब बनाया था, ऊपर आपने वृक्ष बनाया था इस टाइप से, इधर भी आपने वृक्ष बनाया था इस टाइप से, इधर भी आपने वृक्ष बनाया था इस टाइप से। बीच में मान लो आपने घर बना दिया था, जैसे मैंने पहले बताया था, इस टाइप से आपने घर बना दिया। ये मान लो मंदिर हो गई। ऐसे बीच में आपने घर भी बना दिया जैसे, छोटे मोटे घर भी हो सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है बहुत बड़ा हो। यहाँ पे थोड़ी सी स्क्रीन छोटी है इसलिए ऐसा बन रहा है, नहीं बड़ा घर भी बन सकता है। पेंसिल से मैं बना के आपको दिखाऊंगा बढ़िया से प्राकृतिक दृश्य चित्रण, ठीक है। वही क्वेश्चंस कराऊंगा जो एग्जाम में आने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मॉडल पेपर में सब कुछ होगा, ठीक है। फिलहाल आज के इस वीडियो में आपको ये जानकारी मिलेगी कि आपको कैसे आकार बनाना है, कैसे पूरा जो है डिटेल्स में लेके चलना है प्राकृतिक दृश्य चित्रण, शेप एंड साइज कैसे रखना है। अब आपने नीचे पॉन्ड बना दिया यानी तालाब बना दिया है। अब इस तालाब में आपको फाइनली करना क्या है, इस तालाब में आपको जो है वृक्षों की छाया दर्शानी है आपस में। तो वृक्षों की छाया आप कैसे दर्शा सकते हैं, तो छाया आप इस टाइप से दर्शा सकते हैं। जैसे ये वाला वृक्ष ऊपर दर्शाया जा रहा है तो इस टाइप से नीचे इसकी छाया निकलेगी। अब हल्का सा हरा रंग इसमें भी कर दीजिएगा तो इस वाले फिगर का छाया जो है ये वाला हो जाएगा। ऐसे ही ये वाला वृक्ष है तो इसकी जो छाया बनेगी वो नीचे साइड में बनेगी इस टाइप से, ठीक है। तो इस टाइप से बनेगी, इसमें भी हल्का सा हरा रंगन कर दीजिएगा। ऐसे ये वाला वृक्ष है तो इसकी जो प्रतिछाया बनेगी वो यहाँ पे बन जाएगी। कुछ लोग सोच रहे होंगे बहुत जटिल प्रोसेस है, बेटा जटिल प्रोसेस नहीं है, बहुत ही इजी प्रोसेस है, बस आपको करने की ज़रूरत है। तीन से चार बार जब आप प्रैक्टिस कर लेंगे तब आपका अच्छा होने लगेगा, ठीक है। तीन से चार बार, मुश्किल से तीन से चार बार प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चंस की और ढंग से आपका होने लगेगा। अब इसमें आप पंछियाँ भी उड़ा दीजिए, जैसे इस टाइप से पंछी भी उड़ा सकते हैं, ये चिड़िया हो गई, छोटी छोटी घास भी बना सकते हैं इस टाइप से, इस टाइप से घर बना है, घर के बगल घास भी दिखा दीजिए इस टाइप से, ठीक है। तो इस टाइप से ये पूरा चित्रांकन आप कर सकते हैं और फाइनली अच्छा अंक ले सकते हैं। ये ज़रूर ध्यान रखना है कि लास्ट में आपको बाउंड्री लाइन ज़रूर दिखानी है। जैसे आपने ये फिगर बना दिया है तो इसे साइड से जो है बाउंड्री लाइन में कवर कर दीजिएगा और डबल लाइन में बढ़िया से स्केल से बनाइएगा। ये जो बाउंड्री आप बनाएंगे इसे डबल लाइन में बढ़िया बनाएंगे, थोड़ी मोटी रहे, दिखने में अच्छी लगे। और ये जो फिगर का आकार होता है मैक्सिमम जो है पंद्रह सेंटीमीटर में ये फिगर बनाने को कहा जाता है। पंद्रह सेंटीमीटर में मैक्सिमम ये फिगर बनाने को कहा जाता है। तो उसी पे आप प्रैक्टिस करिए। जो फोर ए साइज का पेपर होता है उस पर अगर आप करेंगे तो बढ़िया हो जाएगी प्रैक्टिस। जो फोर ए साइज का बाहरी वाला किनारा होता है वो समझ लो आपकी बाउंड्री लाइन हो जाएगी ये वाला, क्योंकि एग्जामिनेशन हॉल में आपको बड़ा चार्ट मिलेगा, बड़ा जिस पे आप लोग जो है कुछ कलाकृतियाँ करते हैं वो वाला चार्ट मिलेगा, ठीक है, एक मीटर वाली लंबाई चौड़ाई में। तो उस टाइप का चार्ट मिलेगा, उस पर आपको जो है समस्त आलेखन का कार्य वहीं करना है।
तो उस पर आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे, बहुत अच्छा होगा। लेकिन ये फोर साइज़ के पेपर पे भी आप कर सकते हैं और जो है अपना काम निकाल सकते हैं और अच्छा अंक ला सकते हैं। आप सब जानते होंगे केवल और केवल एक ही पेपर होना है प्रावैधिक कला। अगर आपने डाल दिया है, मान लो आपने डाल दिया और पेपर आप हल्के में ले रहे हैं कि एक ही बार में हम निकाल देंगे, बेटा निकालने के निकाल तो दोगे आप, सौ अंक का एक ही पेपर होता है, जीवन में एक ही बार दे सकते हो, पुनः दे नहीं सकते। तो उसके लिए हल्के में ना ले। अगर हल्के में आप लो रहे ले रहे हो तो आपको मान लो सौ नंबर का पेपर है और तैंतीस अंक आपको मिल भी जाए तो आपको क्या बेनिफिट है। आगे चल के नई शिक्षा नीति लागू होने वाली है, पता चले इसमें आपको इंटरव्यू भी फेस करना हो, तब इंटरव्यू में सीधे सीधे क्रॉस क्वेश्चंस बनेगा। सौ नंबर का पेपर था, तैंतीस नंबर आपने कैसे लेके आया ये बताइए, तैयारी कैसी थी आपकी। तो ये इन सब क्वेश्चनों से बचने के लिए आपको जो है अच्छी मेहनत करने की ज़रूरत है। सटीक रणनीति के साथ काम करेंगे तब जाके अच्छा अंकन आ पाता है। ठीक है, तो क्वेश्चंस तो समझ में आ गया होगा, जैसा कहा गया है उसी के अकॉर्डिंग हमने आंसर दे दिया है। अगर कोई क्वेरी है नंबर नोट करिए seven three eight zero four six four six zero seven पे जो है आप अपना प्रश्न भेज सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे आपको रिप्लाई मिल जाएगा। अगर पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं उसके लिए भी यही नंबर है, इस पर एंट्री प्राविधिक कला लिख के भेजना है आपको, डिटेल्स में जानकारी भेज दी जाएगी कैसे आप बेनिफिट ले सकते हैं और कैसे आप जो है अपनी तैयारी मेंटेन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।